2024 का सबसे पहला सोमवती अमावस्या कब पड़ने वाली है और इस साल सोमवती अमावस्या कितनी पड़ने वाली है? Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। सोमवती अमावस्या 2024 डेट अप्रैल में कब है सोमवती अमावस्या? जानिए स्नान दान का शुभ मुहूर्त। सोमवती अमावस्या कब है 2024? चैत्र माह के कृष्ण पक्ष की अमावस्या तिथि को सोमवती अमावस्या कहते हैं। ऐसे में आइए जानते हैं कि अप्रैल में सोमवती अमावस्या किस दिन पर रही है और इस दिन स्नान दान का मुहूर्त क्या है। somvati amavasya kab hai 2024? हिंदू धर्म में चैत्र अमावस्या को बहुत विशेष माना जाता है। सोमवार और शनिवार के दिन पड़ने वाली अमावस्या बेहद महत्वपूर्ण मानी जाती है। इस साल चैत्र अमावस्या बेहद खास है क्योंकि इस दिन सोमवार होने से सोमवती अमावस्या का खास संयोग बन रहा है। ऐसे में पितरों के साथ शिव पूजा के लिए भी चैत्र अमावस्या का दिन बेहद खास होने वाला है। आइए जानते हैं कि इस साल 2024 की पहली सोमवती अमावस्या कब है, इस दिन पूजा और स्नान दान का शुभ मुहूर्त क्या है। सोमवती अमावस्या 2024 डेट। इस साल की पहली सोमवती अमावस्या 8 अप्रैल 2024 सोमवार को है। ये चैत्र महीने की अमावस्या होगी और सोमवार को पड़ने के कारण इस अमावस्या पर शिव पूजा खास मानी जाती है। ऐसे में इस दिन भक्त दो गुना फल प्राप्त कर सकते हैं। सोमवती अमावस्या का 2024 का मुहूर्त। इस साल चैत्र अमावस्या तिथि यानी सोमवती अमावस्या 8 अप्रैल 2024 दिन सोमवार को सुबह तीन बजकर इक्कीस मिनट पर शुरू होगी। सो, सोमवती अमावस्या की तिथि इस दिन रात ग्यारह बजकर पचास मिनट पर समाप्त हो जाएगी। स्नान दान का मुहूर्त सुबह चार बजकर बत्तीस मिनट से लेकर सुबह पाँच बजकर अठारह मिनट तक शिव पूजा का समय सुबह नौ बजकर तेरह मिनट से सुबह दस बजकर अड़तालीस मिनट तक पितरों के तर्पण का समय सुबह ग्यारह बजकर अंठावन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर अड़तालीस मिनट तक है। सोमवती अमावस्या पर कैसे करें पूजा? सोमवती अमावस्या पर सुबह सूर्योदय से पहले उठकर गंगा नदी में या फिर घर पर ही गंगा जल में स्नान करें। इसके बाद सूर्य को अर्घ दे, फिर व्रत का संकल्प ले और शिव जी का पंचामृत से अभिषेक करें। इसके बाद पीपल के पेड़ पर कच्चा दूध चढ़ाकर उसकी सात बार परिक्रमा करें। दोपहर के समय पितरों के नाम से जल में तिल डालकर दक्षिण दिशा में तर्पण करें। शाम के समय पीपल के नीचे दिया जलाएं।
ऐसा कहा जाता है कि इससे भोलेनाथ, माँ लक्ष्मी और शनिदेव प्रसन्न होते हैं। सोमवती अमावस्या का महत्व। धार्मिक शास्त्रों के अनुसार जो भी महिलाएं इस सोमवती अमावस्या का व्रत रखकर शिव जी का पूजा करती है, उनके पति को लंबी उम्र का वरदान मिलता है। इस दिन अपने सुहाग की सलामती के लिए आटा, घी, चावल, शक्कर दान करें। सोमवती अमावस्या के व्रत से व्रती को अखंड सौभाग्य, सुख, सफलता, खुशहाली और पितरों का आशीर्वाद मिलता है। इस दिन स्नान दान करके करने के बाद शिवलिंग पर कच्चे दूध और गंगा जल से अभिषेक करें। इससे पितृदोष और काल सर्प दोष से मुक्ति मिलती है, साथ ही पितरों की आत्मा को मोक्ष की प्राप्ति होती है। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये साल का पहला सोमवती अमावस्या वीडियो, पूजा विधि, महत्व? प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.